हाई दोस्तों इस वोडियो में हम आपको बताने वाले हैं मैसेज की सेटिंग खराब हो गई है तो कैसे सही करेंगे तो इसके लिए सबसे पहले फोन के सेटिंग्स में जाना है अब नीचे आएंगे तो यहाँ पर एप्स का आप्सन मिलेगा इस आप्सन पर क्लिक करना है अब उपर एप मैनेजमेंट या मैनेज एप्स का आप्सन मिलेगा इस आप्सन पर क्लिक करना है अब जहाँ पर सभी एप्स रते हैं उस सेटिंग्स में आ जाएंगे इसी सेटिंग्स में आना है और अब मैसेज एप को खोजना है तो हम आते हैं नीचे देखे यहाँ पर आचुका है इस एप पर क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर force stop का option मिलेगा इस पर क्लिक करके force stop कर देना है इतना करने के बाद अब यहाँ पर storage, uses या storage का option मिलेगा इस option पर क्लिक करना है फिर यहाँ पर clear data का option मिलेगा इस पर click करना है और okay कर देना है ऐसा करने से कुछ भी delete नहीं होगा कोई number या कोई message भी delete नहीं होगा फिर आना है बैख home screen पर और अब अपने phone को एक बार restart करना है कैसे restart करेंगे तो देखे जो phone का power button है जिससे mobile lag होती है इस button को कुछ second तक दवा कर रखना है तो यहाँ पर option आएगा restart का इस option पर click करना है और जैसे ही फिर से click कर देंगे तो phone अपने आप ही switch off कर switch on हो जाएगा इससे आपका कुछ भी delete नहीं होगा और जो भी problem रहेगी सब ठीक हो जाएगी तो इतना करने बाद message को open कर सकते हैं तो देखे जो भी problem सब सही हो चुकी है और इस तरह आपका भी सही हो जाएगा तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी तो वीडियो को like और channel को subscribe कर लीजिए एक अच्छा सा comment भी कर दीजिए थैंक यू